Hello friends, welcome again SARKAR TRADERS. This is not SARKAR TRADERS. मैं जो ये वीडियो बना रहा हूं, आज देश का स्थिति कुछ आग लगा हुआ है। मैं उसी agnipath का माध्यम से अग्निवीर बनाने का जो सोच गवर्नमेंट के दिमाग में आया है वो कितना एज पर माय व्यू, मतलब मेरा व्यू के हिसाब से मैं इसे किस नजर से देख रहा हूं। जिन लोग दंगा हंगामा कर रहे होंगे उन लोग क्यों कर रहे हैं मेरे भाई। Myself Kaushik Sarkar, ex army of India. मैंने 17 साल आर्मी में जॉब करने के बाद मैंने रिटायर लिया, वॉलंटियर रिटायर लिया। उसके बाद मैं, क्योंकि मेरा 17 साल सर्विस हो गया है, मुझे पेंशन मिल रहा है और मैं, मेरा एक अलग सपना मैं देखा हूं, यानी कि मेरा, मैं खुद ये बताना चाह रहा हूं आपको कि आप भी, आप भी आपका एक मेन सपना हो सकता है। साथ में मैक्सिमम जो युवा होता है, जिनका रग में, जिनका खून में जोश रहता है, सबका दिल में ये रहता है कि मैं इंडियन आर्मी ज्वाइन करूं। तो मुझे लगता है ये आपके लिए एक सुनहरा मौका है, ये आपके लिए एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी है कि मैं भी इंडियन आर्मी का जवान, एक स्टैंप मेरे छाती पे लगाऊं। गाइस, मुझे नहीं पता है कि जो हंगामा इतना हो रहा है, कोई करा रहा है या कोई कर रहे हैं खुद से। मुझे नहीं पता है कि इस वीडियो के बाद आ, मेरे ऊपर कोई प्रेशर आए या कोई पॉलिटिकल कुछ आए, आई डोंट नो। बट जो खुद को, जो मुझे लगा, जो क्या ये सही है क्या ये गलत है, वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। तो गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताना चाहता हूं, जो गवर्नमेंट आने के बाद, मैं कोई गवर्नमेंट का नाम नहीं लेता हूं, बट गवर्नमेंट का नाम भी नहीं लूंगा, बट जो भी काम हो रहा है आप खुद सोच के देखिए कितने साल पुराने पेंडिंग काम को अंजाम दिया जा रहा है। क्या हर एक काम एक बार होने के बाद आप सोच रहे होंगे कि ये काम खराब है, एक बार होने के बाद मुझे तो लग रहा है कोई बहुत ज्यादा खराब चीज नहीं है। हम जब फौज में ड्यूटी कर रहे थे तब हर हमारे जो सीनियर्स थे वो बोलते थे, भाई कश्मीर जा रहा है, चुपचाप टर्नओवर करके आ जाना, कश्मीर का समस्या कभी हल नहीं हो सकता है, तो चुपचाप आ जाना भाई, 2 साल का सैलरी लेके आ जाना। उसका भी एक समाधान आने, मतलब अभी तो कुछ रास्ता आया है। अब मुझे लगता है आगे आगे जैसे हमारा, अ, इंडियन पीपल, हमारा बाहर स्टेट से लोग वहां जाके बैठेंगे, वहां पे ज्यादा से ज्यादा लोग बैठेंगे तो टाइम लगेगा, 5 से 10 साल टाइम लगेगा, कश्मीर का समस्या जो है वो धीरे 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 क्लियर होने का। अब जो ये मेन मुद्दा, जो मेन जो अभी आ रहा है agnipath के माध्यम से अग्निवीर बनाने का, क्या है मसाला, क्या है agnipath के माध्यम से अग्निवीर, राइट। यानी कि हमारा इंडिया का हर युवा, हर एक जोशफुल पर्सन, हर एक जोशफुल यंग जनरेशन ये अपना सपना को साकार कर सके। भाई कमी क्या है इसमें? आपको क्या कमी लग रहा है? आपको सैलरी दे रहे हैं, आपको डिसिप्लिन सबसे बड़ी चीज होता है। आप अपना माँ बाप के क्षेत्र के नीचे जो रहते हैं, आपके अंदर कोई डिसिप्लिन नहीं रहता है। आप एक गवर्नमेंट ऑफिस में जाइए, झूल जाला पड़ा हुआ है, सफाई वाला काम नहीं कर रहे हैं, जाएंगे यहाँ पे थूक फेंक रहे हैं, डिसिप्लिन है ये। जब आप आर्मी में ज्वाइन करेंगे तो बताएंगे जब डिसिप्लिन क्या होता है। टाइम, किसी ने दस बजे टाइम दे रहे हैं, वो पहुंच रहा है ग्यारह बजे। अबे ट्रेन का हालात तो बहुत बिगड़ गया था कि दस बजे ट्रेन आना है, वो बारह बजे आ रहा है। ये सब कुछ मैं समझता हूँ, सब कुछ डिसिप्लिन में आता है। मैं जब रिटायरमेंट आया हूं, कोई जगह पे सेमिनार है, कोई जगह पे कोई काम है, किसी ने मुझे दस बजे जाने का टाइम दिया, अब वो बारह बजे तक नहीं आ रहा है। सबसे बड़ा गुस्सा आता है ये चीज, सबसे बड़ा गुस्सा आता है। ये डिसिप्लिन आपको आएगा। हाँ, चार साल जो आपको ले रहे हैं, साढ़े चार साल, ये साढ़े चार साल के अंदर आपके अंदर इतनी तक चेंज आएगा, आप खुद नहीं सोच सकते। किसने कहा है आपको फौज से निकाल देगा? आप लिख के जा रहे हो, अगर मैं काबिलियत नहीं हूं, अगर मैं साढ़े चार साल के अंदर मेरा काबिलियत नहीं कर पाया, तब मैं फौज से आ जाऊंगा, तब मुझे को छटाई कर दिया जाएगा। राइट? गलत तो नहीं बोल रहा हूं। अब आपके अंदर वो जुनून लाओ कि मुझे काबिलियत बनना है, वहां पे कोई रिस्पेक्ट नहीं चलता है, नहीं चलेगा। अगर आप आपका ट्रेड में माहिर रहेंगे, मैं एज ए टैंक ड्राइवर, मैं टैंक ड्राइवर था, मैं क्लियर सच बता रहा हूं, इस वीडियो में कोई गलत नहीं बताऊंगा। क्या देखते हैं हम, भर्ती हो जाते हैं, उसके बाद जहां पर रिलैक्स है ना, वहां पर रिलैक्स करके सैलरी ले लेते हैं। होता क्या है, अफसर, आर्मी का अफसर, अफसर को जूता पॉलिश कराया जाता है। भाई आराम से हम कुत्ता घुमा रहे हैं, जूता पॉलिश कर रहे हैं, पचास हजार का तनख्वाह ले रहे हैं, क्या दिक्कत है इसमें? बट मेरा काम क्या था एज ए टैंक ड्राइवर, मुझे लड़ाई के अंदर टैंक लेके जाना है। अब मैं अगर पूरा साल, दो साल, पांच साल, सात साल कुत्ता घुमाऊंगा और जूता पॉलिश करूंगा, मैं टैंक खाक चलाऊंगा? मेरा टैंक लड़ाई में बैठ जाएगा तो मैं उसे मेंटेन कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। मुझे जो लगता है ये जो चीज आ रहा है, ये चीज आने वाले बीस साल के बाद आप याद करेंगे, इंडियन आर्मी वर्ल्ड के अंदर टॉप मोस्ट में रहेगा। मैंने अभी थोड़ी देर पहले लेफ्टिनेंट जनरल अनिल पुरी का लेक्चर सुन रहे थे, उनका कॉन्फ्रेंस था। उन्होंने पहले से ही, पहले से ही पूरा रोड मैप तैयार कर लिया है। बीस से पच्चीस साल पहले से, बीस से पच्चीस साल पहले से आर्मी चीफ एंड गवर्नमेंट ये सोच रहे थे ऐसे मौका कब आए, अभी क्यों है, क्या मौका है। पिछले दो साल से आर्मी का रिक्रूटमेंट बंद था, जहां पे एक ह्यूज रिक्रूटमेंट होने वाले हैं। क्यों बंद था? क्योंकि कोरोना का स्थिति था, एक साथ ज्यादा ट्रेनर जो है ट्रेनिंग नहीं कर सकते हैं। तो ये जो एक मौका है कि कम से कम कोई लाख 40 लैक्स के आसपास सेना भर्ती होने वाले हैं, 40 लैक्स नियर अबाउट सेना भर्ती होने वाले हैं। और ये एक सही अपॉर्चुनिटी है कि एक साथ हमने इतना सेना भर्ती किया, जो सही काबिलियत हुआ 4 साल के अंदर जो सही काबिलियत हुआ वो सेना पे रहेंगे, जो काबिलियत नहीं हुआ उनके लिए ऑल्टरनेट उपाय है। ऐसे तो नहीं है ऑल्टरनेट उपाय नहीं है। तीन स्टेट, तीन स्टेट ये भी डिक्लेयर कर दिए हैं, जो अग्निवीर जो रिटायर होंगे उनको स्टेट गवर्नमेंट का सैलरी दिया जाएगा। अब वहां पे अनिल पुरी जी ने, अनिल पुरी साहब ने ये जिक्र नहीं किया है कौन सी तीन स्टेट, तो मैं भी वो बता नहीं पा रहा हूं, बट उनके पास रिटर्न पे आ चुका है अग्निवीर जवान को, अग्निवीर जवान को स्टेट गवर्नमेंट का नौकरी दिया जाएगा। तो हो सकता है धीरे धीरे हर स्टेट ऐसे करे। उन्होंने ये भी कहा है आप लोग दंगा हंगामे मत जाओ। मुझे जो, मैं एक्चुअली दो दिन पहले कोई टूर पे था, वहां पे मेरा एक भाई है जो पुलिस में नौकरी करता है, उन्होंने फोन करके मुझे इंफॉर्मेशन दिया था। तो देते ही मुझे तो इतना खुशी हुआ कि ये मौका है देश को चेंज करने का। दूसरा चीज उन्होंने ये सुन, सुन, आ, मुझे सुनाया कि देश में बहुत ज्यादा हंगामा हो रहा है, न्यूज देखा मैंने, न्यूज तो नहीं देखा। तो फिर मेरे को दिमाग में आया कि ये हंगामा कहां से हो रहा है, क्यों हो रहा है। उसी टाइम मैं उनको ये बताया था, देखो ये हंगामा सिर्फ उन्हीं के तरफ से हो रहा है जो <coughs> सॉरी जो दूसरा पॉलिटिकल पार्टी है, जिनका हर एक चीज में, हर एक चीज में बू आता है, जिनमें हर एक चीज में हंगामा कराना चाहता है। इसमें मुझे तो नहीं लगता है कोई हंगामे कराने वाली बात है। ठंडे दिमाग से सोचो क्या क्या चीज होने वाला है। First of all young generation को लाइफ बन जाएगा, सेकंड ऑफ ऑल देश चेंज हो जाएगा। मैं तो ये दो चीज बिल्कुल क्लियर देख पा रहा हूं। तो गाइस फालतू बातों में मत आइए। मुझे जो लगता है सेना ने अपना रोड मैप क्लियरली तैयार कर चुका है। नवंबर दिसंबर के अंदर रैली फुल्ली हो जाना है, जनवरी से आपको ट्रेनिंग शुरू हो जाना है। ओके, तो यहां पे कोई चेंजमेंट नहीं होने वाला है। आपने इससे पहले देखे होंगे नोटबंदी में कितनी हंगामा हुआ, 370 में कितने हंगामा हुआ, कोई चेंज हुआ क्या? कोई चेंज नहीं होने वाला है। आप अपना लाइफ को खराब कर रहे हैं। किस लिए लाइफ को खराब कर रहे हैं? अगर आपका मन में यह सपना था कि मैं सेना में भर्ती हूं, होंगे, तो फिर इस हंगामे का आप अगर जाएंगे, किसी जगह पे फोटो खींचेंगे, दूसरे को शेयर करेंगे, पुलिस वेरिफिकेशन आपको रुक जाएगा। बिल्कुल सेना अध्यक्ष ने कह दिया है कि आपको पुलिस वेरिफिकेशन रुक जाएगा, आप रैली में नहीं जा पाओगे। तो आपको जिन लोग उलझा रहे हैं, जिन लोग आपको मोबाइल पे मैसेज कर रहे हैं, प्लीज उनको बातों में मत आइए। और थोड़ा सा मेरा जैसे दिमाग में सोच के देखिएगा, आपको साढ़े चार साल के बाद जब 11.7 लाख रुपए मिलेगा, आपका लाइफ के लिए एक बड़ा अमाउंट है वो, आपको लाइफ को चेंज करने के लिए। अरे मैंने भर्ती हुआ था 19 इयर्स में, 19 साल में मैं फौज में भर्ती हुआ था, मैंने रिटायरमेंट आया हूं 35 इयर्स में।
अभी भी मेरा साथ जो पढ़ाई कर रहे थे वो नौकरी के लिए घूम रहा है, अच्छा अच्छा पढ़ाई किया है, इंजीनियर, पता नहीं कौन कौन सी लॉ, चार्टर अकाउंट, और घूम रहा है नौकरी के लिए। मैं फर्स्ट क्लास नौकरी करके आके मेरा stock Market के ऊपर मैं बिजनेस शुरू किया। तो क्या है भाई, चार साल है, साढ़े चार साल है, और उसके बाद एक अच्छा मोटी रकम मिल रहा है, आपको सैलरी मिल रहा है, अच्छा डिसिप्लिन मिल रहा है, दैट्स ऑल। तो गाइस, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, मैं अगर कोई गलत नहीं बोला हूं, मेरा साथ अगर आपको लाइक बटन आता है तो मैं सोचूंगा जी हाँ, हर इंसान, हर जवान, हर मेरा न्यू पीढ़ी इन चीज को समझ पा रहे होंगे और वो अपने नेक्स्ट जो फोर मंथ, मेरे ख्याल से दो महीने ही पड़ा हुआ है आपको रैली ज्वाइन करने के लिए, तो ये दो महीना अपना फिजिकल फिटनेस के ऊपर जोर दीजिए। ये नहीं है कि सबको भराया जाएगा, नहीं, आपको फिजिकल ट्रीटमेंट होगा, उसके बाद आपको रिटन एग्जाम होगा जो आर्मी में भर्ती होने के लिए होता है, सब कुछ होगा, उसके बाद आपको लिया जाएगा। तो आप उसके लिए तैयार हो जाइए, आप अपना टाइम बर्बाद मत कीजिए। थैंक यू गाइस, जय हिंद, जय भारत।